नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से। दोस्तों अभी हम एक Lt panel रूम में खड़े हैं जी। आपके सामने जो पैनल है इसको हम Lt panel बोलेंगे। Lt panel में क्या क्या चीज़ें लगी होती हैं एक नज़र देखते हैं हम सबको। सबसे ज़रूरी चीज़ तो इसमें यही है जी, ये जो पैनल्स हैं ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस बिल्डिंग का पूरे का पूरा लोड इसी पैनल्स के ऊपर डिपेंड कर रहा है। हालांकि इसके पीछे एच टी पैनल भी है, ट्रांसफार्मर और वी सी बी लगे हुए हैं, लेकिन उसके बाद जो मेन लोड आता है तो वो Lt panel के ऊपर ही आता है। Lt panel में ट्रांसफार्मर्स की जो सप्लाई है वो दो ब्लू कलर के आपको जो पैनल्स जो ब्रेकर्स दिखाई दे रहे हैं उनमें आ रही है। ऑरेंज में जो आपको दिखाई दे रहे हैं वो डीजल जनरेटर की सप्लाई है। बीच में एक Bus coupler है और साथ में ये इधर और लास्ट में Mccb लगे हुए हैं जहां से अलग अलग एरियाज़ को सप्लाई डिस्ट्रीब्यूट की गई है। और इस पैनल में टोटली 440 वोल्ट सप्लाई है। तो दोस्तों और हम क्या देख पा रहे हैं इसमें जी, सबसे ज़रूरी चीज़ इसमें नीचे एंटी शॉक रेजिस्टेंट मैट लगे हैं, हैवी ड्यूटी मैट हैं जी, मोटाई बहुत ज़्यादा है इसकी। अगर गलती से कोई भी इस इलेक्ट्रिसिटी की चपेट में आता है तो इलेक्ट्रिसिटी अर्थ में नहीं जा पाएगी और शॉक लगने से इंसान की जान बच जाएगी। तो मैट का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा हमारे शूज़ भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। इधर भी और उधर भी दोनों तरफ मैट दिखाई दे रहे हैं। और दोस्तों ये लेफ़्ट साइड में हमें जो चीज़ दिखाई दे रही है दोस्तों, ये हमारा कैपेसिटर पैनल है। Lt panel हो और कैपेसिटर पैनल ना हो ऐसा कभी नहीं हो सकता। Lt panel के पास कैपेसिटर पैनल ज़रूर से होते हैं। अगर हमारा Lt panel दो हिस्से में बांटा गया है, पैनल वन पैनल टू, अगर दो हिस्सों में बांटा गया है तो कैपेसिटर पैनल भी दो होंगे। अगर एक ही पैनल है तो कैपेसिटर बैंक भी एक होगा। कैपेसिटर्स कितने होंगे ये लोड पे डिपेंड करता है। इसके अलावा दोस्तों हम देख पा रहे हैं जी छत पे ये एक डक्ट दिखाई दे रही है जो कि कूलिंग के लिए है। ये एक डक्टेबल एसी के साथ जुड़ी हुई है। तो एसी ऑन करेंगे तो यहाँ से चिल्ड एयर बाहर आएगी, वो चिल्ड एयर इन ब्रेकर्स को ठंडा रखेगी, कैपेसिटर्स को ठंडा रखेगी। और जब ये कूल रहेंगे तो इनकी एफिशिएंसी ज़्यादा रहेगी, इनकी लाइफ भी अच्छी रहेगी, फॉल्ट आने के चांसेस कम हो जाएंगे, केबल के हीट होकर के बर्न होने के चांसेस कम हो जाएंगे।
और दोस्तों हम इस तरफ देख पा रहे हैं ये तीन सिलेंडर्स लगे हुए हैं, ये F M two hundred cylinders हैं। इनका काम सिर्फ एक ही है जी, अगर इन केस इस Lt panel में आग लगती है किसी भी वजह से तो उसको ये तुरंत ऑन द स्पॉट बिल्कुल ख़त्म कर देगा। इनमें जो गैस है वो फोम टाइप गैस निकलेगी, वाइट कलर की होगी, और जब ये गैस निकलेगी तो ये इसके वेंट होल्स हैं, इस पाइप से बाहर आ जाएगी गैस और इस पूरे एरिया में वाइट वाइट की एक लेयर बिछ जाएगी, बिल्कुल हमें कुछ दिखाई नहीं देगा और जो फायर होगी, जो आग होगी, वो बिल्कुल बुझ जाएगी। तो दोस्तों Lt panel में ये अभी तक बेसिक चीज़ें थी जो ज़रूरी हमें देखनी चाहिए, होनी भी चाहिए। नेक्स्ट हम क्या समझ सकते हैं इस चीज़ के बारे में? दोस्तों एक टाइम पे एक ही सप्लाई काम करेगी, चाहे वो ट्रांसफार्मर की हो चाहे वो डीजी की हो, मतलब कि जनरेटर की। अगर हमें दोनों के दोनों ऑपरेट करवानी है तो उसके लिए हमें सिर्फ एक चीज़ समझने की ज़रूरत है कि ये जो बीच में Bus coupler है, ये Bus coupler सिर्फ एक लिंक का काम कर रहा है। जैसे कि अभी ट्रांसफार्मर नंबर दो लगा हुआ है, ये सप्लाई ऑन है, ये सप्लाई इस पूरे पैनल को यहाँ से लेके लास्ट तक फीड कर रहा है। इस ट्रांसफार्मर की सप्लाई पूरे Lt panel में दौड़ रही है इस Bus coupler की हेल्प से, क्योंकि अगर हम इस Bus coupler को ऑफ कर देंगे तो इधर वाला सेक्शन जो है ये सारा ये सारा तो इसके ऊपर डिपेंड कर जाएगा, लेकिन इधर जो सप्लाई जा रही है लेफ्ट साइड को, ये इस Bus coupler से होते हुए जा रही है। तो Bus coupler इधर और उधर दोनों को बीच में जोड़ने का काम कर रहा है। जैसे कि नाम से ही Bus coupler है जो कपलिंग का काम कर रहा है जी। तो ये ऑन होगा तब इधर की सप्लाई उधर जा सकती है या फिर उधर की सप्लाई इधर आ सकती है। तो हमें ध्यान क्या रखना है, अगर ट्रांसफार्मर की सप्लाई ऑन है, Bus coupler भी अगर ऑन है, तो कोई और सप्लाई ऑन नहीं होनी चाहिए। अगर हम चाहते हैं जी दोनों ट्रांसफार्मर ऑन करने हैं तो Bus coupler को ऑफ करना पड़ेगा इस टीएनसी की हेल्प से, इस टीएनसी से इसको ट्रिप करना पड़ेगा। अगर मान के चलिए जी हमारी लाइट चली जाती है, ना तो इसमें सप्लाई है ब्लू वाले में ट्रांसफार्मर में, ना इस ट्रांसफार्मर में सप्लाई है, तो हमें अपना जनरेटर चलाना है। और मान के चलिए हमें ये जनरेटर चलाने की ज़रूरत पड़ गई, ये जनरेटर चलेगा, ये ट्रांसफार्मर और ये ट्रांसफार्मर अपने आप बंद हो जाएंगे जी। और ये Bus coupler अगर हमने मैनुअली ऑफ किया था तो ये मैनुअली ही ऑन करना पड़ेगा, और अगर ये पीएलसी की हेल्प से अपने आप ऑन ऑफ हो जाता है तो सबसे अच्छी बात है।
तो फिर से वही बात रिपीट हो जाती है कि अगर जनरेटर की सप्लाई चल रही है तो कोई और सप्लाई नहीं चलनी चाहिए। Bus coupler लगाना है या नहीं, ये हमारे हाथ में है। Bus coupler लगेगा तो अगर इस सप्लाई को हमने Bus coupler से होते हुए इधर भेज दिया तो कोई और सप्लाई ऑन नहीं होनी चाहिए। और अगर हम चाहते हैं जी दोनों जनरेटर चलाने हैं तो ये Bus coupler ऑफ होना चाहिए, तो फिर generator number two, generator number one चल जाएगा, Bus coupler ऑफ होगा, क्योंकि दोनों के दोनों सप्लाई को आपस में शॉर्ट नहीं करना हमें। तो दोस्तों जनरेटर भी एक नज़र देख लेते हैं हम। दोस्तों ये जनरेटर रूम है, जैसे ही बिजली बोर्ड की सप्लाई चली जाती है तो ये जनरेटर्स ऑन हो जाते हैं। डिपेंड करता है हमें एक जनरेटर की ज़रूरत है या दो की ज़रूरत है। कुछ कुछ साइट्स ऐसी होती हैं जिनमें सिंक्रोनाइजेशन सिंक्रोनाइजेशन का मतलब होता है जी लोड के अकॉर्डिंग अपने आप एक चल जाएगा, उसके बाद दूसरा चल जाएगा, तीन है तो तीसरा भी चल सकता है। लोड के अकॉर्डिंग जनरेटर चल जाएंगे और अपने आप बंद हो जाएंगे। लेकिन अगर हमारा जनरेटर पीएलसी या सिंक्रोनाइजेशन से नहीं जुड़ा हुआ, मैनुअली अगर हमें स्टार्ट करना है या ऑटोमेटिकली स्टार्ट तो हो जाता है लेकिन लोड के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होता, तो फिर हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो जनरेटर की सप्लाई एएमएफ पैनल से होते हुए फिर Lt panel में आ जाएगी और जैसे ही इसकी सप्लाई Lt panel में आएगी तो ऑटोमेटिकली Change over हो जाएगा जी। एक सप्लाई को काट के दूसरी सप्लाई को लगाना या फिर अपने आप एक सप्लाई का कट के दूसरी सप्लाई का लग जाना, इस प्रोसेस को Change over बोला जाता है दोस्तों। Change over Lt panel में आम तौर पर देखे जाते हैं क्योंकि Power cut कहीं ना कहीं लगे ही रहते हैं। तो Change over को समझने की ये छोटी सी चीज़ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप कहीं पे इंटरव्यू के लिए जाते हो, जॉब के लिए भी जाते हो, जहाँ जॉब कर रहे हो, तो भी ये चीज़ आपको पूछी जा सकती है या फिर आपको करने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो दोस्तों ये बहुत ही बेसिक सी चीज़ है, छोटी सी चीज़ है, इस चीज़ को समझिए और समझने के बाद लोगों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि और लोगों को भी समझ में आ सके। तो दोस्तों अगर ये चीज़ आपको अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, इस वीडियो को शेयर कीजिए और फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अच्छी सी जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।